दोस्तो वूमेन आपिल का दूसरा मेच खेला जाएगा यूपी वूमेन वर्सेस बेंगलोर वूमेन के बीच में देखो इसमर्ती मंदना को सभी कैप्टन बना के जाएंगे इस मेच में आपको क्या करना इस वीडियो में बताऊंगा ठीक है कौन से प्लेयर ट्रम काड होंग से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को कर लो सब्सक्राइब क्योंकि आने वाले टैम में काफी बरे मेचे जाने वाले हैं आपको यहां पर सहरे एक मेच की मेच अनलेसिस मिलती रहेगी तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं बता दो दूनू टीम सब्सक्राइब का क्या से लिए तो पिछला सीजन चभवा था वूमेन आपील का फर्स्ट सिजन तो योपी वूमेन की टीम रही ती पॉइंट टेवल पर तिसरे पोजिशन पर आठ मेच खेली थी वूमेन यूपी की टीम चार में विन था और चार में लौस था वहीं पर लेकर हम बैंगलोर वूमेन की बात करें तो पिछले आपील में टोटल आठ में चिनों ने भी खेला था अपने और जिसमें से सिर्फ दो में विन था और छे में लॉस्ट था और चार नमर पॉइंट टेवल पर फॉर्थ पोजिशन पर यह होल्ड कर रही तो अब दोनों का ज कि बात करें तो सेम पीछ है जहां पर कल मेंच हुआ था मुंबई इंडियन वूमेन वर्सिस देली केपिटल वूमेन के बीच में तो से मैं यहां पर बॉंडरी काफी स्वाट्स वैसे आपको एम चिन्ना स्वामी एशडियम बैंगलोर का जो बॉंडरी है हमेशा से सौट ह होता और वूमेन में तो और सौट हो जाता तो रन बनेंगे काफी यहां पर तो यह ध्यान में रखना बल्लेबाद चलेंगे और जो में बॉलर की बॉलर है उनका परफॉर्मेंस यहां पर देखने को मिल जाएगा तब सबसे पहले हमें स्मॉल लीकी एक तो मैं बनाऊंगा ट्रीक प्रैसे ग्लासिक प्रैसे जैसे और सब कर नहीं पर जाया थेले मसले लाधन आपको निले का मौन करना है है जिसको आपको पीक करना ही करना तो सबसे पहले हम बात करेंगे की पर सेवन फोर कमबिनेशन के बारे में बता रहा हूं बिकेट की पर सेक्सन कि एकर हम बात करें तो यहां पर एली साहली रिचागोस आई रहा और दिख रही होगी लेकिन इसमें खेलने के चांसे जो है सब्सक्राइब करने के बाद आट में आउट हो गई थी तो वीडियो को पूरा देखना है किस हिसाब से करना है ध्यान से देख लो ठीक है इस में की टिलिग्राम पर मिलेगी डिस्क्रेप्सर में लिंक है क्लिक करके कर लेना काफी अच्छे फॉर्म है रिसेंटली और हर एक में अच्छा परफॉर्मेंस करती हुई आ रही है एलिसा के बाद रिचाग होस एक काफी ट्रम पिक हो सकती है लेकिन थोड़ा सा बैटिंग ओडर का जोला अगर बैटिंग ओडर थोड़ा ऊपर करती है यह टॉप फ मंदना मस्ट पिक होंगी यहां पर इनका काफी अच्छा परफॉर्मेंस भी और होम एड्वांटेज भी मिलेगा क्योंकि बैंगलोर की कैप्टेन है इसमरती मंदना और फॉर्म ठीक ठाक है बहुत ज्यादा इंप्रेसिव नहीं लेकिन इसमरती मंदना जिस हिसाब की प्ल प्लेयर है जिसमेंसे मैं आपको सजेष्ट नहीं करूंगा किसी को करनी के लिए एक हैस में ग्रेंड लिग में ड्राय कर सकते हो बांकि यही तीन आपको में आपको जो है प्लेयर है बैटिंग से ऑलर लान रासरे की बात थीप मेंगरात तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहा ह पिछले कुछ मेंचों में ठीक ठाक परफॉर्मेंट रहा बैटिंग यह करेगी और उपर कहलते हैं न Juice में फिल्रों णेयन के लिए को लिए एक मेंच करती है यह तो व् farm Small काफी जबरदास्त हर एक मेच में अच्छी परफॉर्मेंस बैटिंग से और बोलिंग भी पार्ट टाइम करती है और यहां पर में भी बोलिंग से भी यह अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखा दे अब यहां पर दो अप्शन एक तो दिपति सर्मा एक चमारी का तो लेकिन सेवन फॉर कंबिनेशन है तो यह चार अलोनर को मैंने पिक किया है अटापट्टू को ड्रॉप किया है बालिंग की बात करें सोफी इलक्स्टोन काफी अच्छी प्लेयर है हर एक मेंच में आपको यह बिकेट निकालती हुए और तगरी परफॉर्मर है हमेश जो बॉलिंग कर रहे थी शुरुवाती कुछ आवर काफी अच्छी बॉलिंग कर रहे थी काफी बॉल स्विंग भी हो रहा था तो रेनुका सिंग ठाकूर ग्रेंड लिक के लिए कैप्टेन च्वास हो सकते है यह दिहानम रखना इसके बाद मैं जे वैराम को पीक करूंग की बात करें तो बैटिग तो जबर्दस्त करती करती यह करती सासर बैटिंग से अच्छा को यह entrar चाहिएक प्वीन घ्र नहीं बनाओंगे तो चलेगा कैप्टेन के लिए और चोयसे जैसे दिपती सर्मा हो गया सौफी एलिक्सटोन हो गया इसके बाद आपको टी में गरात है कैप्टेन के और चोयसे से तो यहां पर हम प्रिव्यू कर लेते हैं की लिए जो कि आपको यहां पर दिख़ रहा होगा एक एलिशाहली डिवाइन आलिक्सा पेडिश के बाद आपको मैं यहां पर दिपक्टिष सर्माद कर तो यहां पर मैक्सिमम चांस है बेंगलोर आराम से बीन कर जाएगी तो बेंगलोर के फेबर में ही कैप्टन वाइस कैप्टन दोगे तो सही रहेगा तो भीसी के लिए स्मृति मंदना है नमर एक आप्षन नमर दो आप्षन है रेनुका सिंग ठाकूर नमर तीन आप्षन है पेडी चौथ क्योंकि वहां पर आपको टेंवन कंबिनेशन चलता तो टेंवन कंबिनेशन अगर आप बना रहे हो तो क्या आप टीम में रखोगे किसको किसको पिक करोगे तो यहां पर तेको इसके साथ थोड़ा साब रिस्क ले सकते हो इतनी परफॉर्मेंस अच्छी वाली आई है वह इंडिया से बाहर यानि कि एसिया से बाहर अच्छा परफॉर्मेंस करती है एसिया में स्पीन के सामने थोरा सा इस्टेगल करती तो रिचागोस एक अच्छी ऑप्शन होगी लेकिन यह दिखाना रखना रिचागोस की बैटिंग कि क्या है यानि कि चार नमर के बाद आ रह होंगा और एक और प्लेयर काफी तगड़ा परफॉर्मेंस दे रही है भी बैटिंग और बोलिंग दोनों से और यहां पर अगर एंडिकलर को पिक करना है तो वेराम के जगह पर एंडिकलर को पिक कर सकतो एक अच्छा आपके लिए हो जाएगा और बाकि सब सेम रहने वाल पर यहां पर है रिस और यहां पर आपको जीव अराम को मैंने पिक किया था वो जहां पर सेवन फोर कमिनेशन चलता चाहिए वह बिजन हो लीग 11 वहां पर आप खेल सकते हो दोनों आप्शन मैंने आपको बता दिए ठीक है तो कर लेते हैं से यह मेरी दूनों टीम है स्मॉ सब्सक्राइब भी मिल जाएगी वहां पर भी आप फोलो कर सकते हो मिलता है नेक्स में तब तक के लिए बेस्टोप लग